क्लास 7 पार्ट 3 संस्कृत में आपका स्वागत है लटलकार प्रथम पुरुष लटलकार यानि वर्तमानकाल वर्तमानकाल जो धातुरूप होते हैं उसमें तीन पुरुष होते हैं प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष आज मैं प्रथम पूरुस के बारे में बताने जा रही हूँ आकारांत इस्त्रेलिंग शब्द और इस पूरे पार्थ में इस्त्रेलिंग शब्द के बारे में बताया गया है आकारांत मतलब आ यानि दीरग आ से समात्थ होने वाले शब्दों को आकारांत शब्द कहते हैं एक वचन बाली का पठती लड़की पढ़ती है दुई वचन बाली के पठता दो लड़कियां पढ़ती है बहुवचन बाली का पठती सब लड़कियां पढ़ती है एक बाद ध्यान देने योग है पढ़ती है या पढ़ रही है दोनों ही सही है यही लड़की पढ़ रही है या लड़की पढ़ती है दोनों वाक्षी ही सही है अजा चरती बकरी चर रही है, अजे चरता दो बकरियां चर रही है, अजा चरंती सब बकरियां चर रही है, सा पठती वह पढ़ती है, ते पठता वे दोनों पढ़ती है, ता पठनती वे सब पढ़ती है एशा का या कौन? एते के ये दोनों कौन? एता का ये सब कौन? एशा कोकिला या कोयल? एते कोकिले ये दो कोयल? एता कोकिला ये सब कोयल? विशेश रूप से एक बात ध्यान देने योग्य है कि संस्कृत में वाक्य बनाते समय आपको इस बात का विशेश ध्यान दे रखना पड़ेगा कि अगर करता एक वचन है तो क्रिया भी एक वचन की ही लगेगी अगर करता दूइवचन है तो क्रिया भी दूइवचन की प्रयोग करने पड़ेगी और करता अगर बहुवचन है तो क्रिया का प्रयोग भी बहुवचन में ही होगा इससे वाक्य को बनाने में कभी भी गलतियां नहीं होंगी धन्यवाद